दोस्तों नमस्कार, ये है Margdarshan For Civil Services, मैं अनुराग चौधरी। दोस्तों Margdarshan current affairs के अंतर्गत आज की वीडियो में प्रस्तुत है सभी प्रतियोगी परीक्षाओं की दृष्टि से उपयोगी और महत्वपूर्ण नवीनतम पुस्तकें और उनके लेखक। चूँकि सभी परीक्षाओं में यहाँ से एक दो प्रश्न अवश्य ही पूछे जाते हैं, इसलिए इस खंड को तैयार करना बहुत जरूरी है। तो आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो Margdarshan current affairs के अंतर्गत नवीनतम पुस्तकें और उनके लेखक। दोस्तों आज की वीडियो का जो पहला प्रश्न है, देखिए बुक है गांधी के हत्यारे the making of Nathuram Godse and his idea of India. इस पुस्तक के लेखक कौन हैं? तो देखिए बहुत ही महत्वपूर्ण पुस्तक है जो विभाजन और गांधी जी की हत्या से संबंधित एक कॉन्सेप्ट है। गांधी के हत्यारे the making of Nathuram Godse and his idea of India, इस पुस्तक के लेखक धीरेन्द्र के झा हैं। तो याद रखिएगा धीरेन्द्र के झा की बुक है गांधी के हत्यारे the making of Nathuram Godse and his idea of India. Mamata Banerjee पर आधारित पुस्तक ममता बियॉन्ड 2021, इस पुस्तक के लेखक जयंत घोषाल हैं। और देखिए glimpse of a pioneer's life journey doctor V L Indira Dutt की पुस्तक है। अगली बुक है the Modi gambit decoding Modi 2.0, Sanju Verma द्वारा लिखित पुस्तक है। और अगली बुक है the riddle of Kashmir the quest for peace in a troubled land, Nirmal Chandra Vij की रचना है। बैचलर डैड तुषार कपूर की लिखी है। और the turnover wizard saviour of thousands, ये अरूप राय चौधरी की आत्मकथा है। तो याद रखिएगा the turnover wizard saviour of thousands doctor Arup Roy Choudhury की आत्मकथा है। अगली पुस्तक है देखिए India's ancient legacy of wellness, ये डॉक्टर रेखा चौधरी द्वारा लिखित पुस्तक है, India's ancient legacy of wellness. देखिए Raj Kapoor the master at work Rahul Rawail की कृति है। और आप जानते हैं राज कपूर हिंदी सिनेमा के महत्वपूर्ण व्यक्तित्व माने जाते हैं। The monk who transformed Uttar Pradesh, ये शांतनु गुप्ता की लिखी पुस्तक है और इस यह पुस्तक किस पर आधारित है आपको बताना है और आप आसानी से समझ भी सकते हैं। The monk who transformed Uttar Pradesh Shantanu Gupta की लिखी पुस्तक है। गांधी टोपी गवर्नर डॉक्टर यारलागड्डा लक्ष्मी प्रसाद की कृति है। और देखिए अगली पुस्तक है rewriting of first 25 years of ministry of electronics and information technology, S S Oberoi की कृति है।
अगली पुस्तक है pride prejudice and punditry, doctor Shashi Tharoor की रचना है। और watershed how we destroyed India's water and how we can save it, Mridula Ramesh की पुस्तक है। At home in the universe, देखिए ये बालकृष्ण मधुर की कृति है और पुस्तक है 1971 charge of the Gorkha and other stories, Rachna Bisht Rawat द्वारा लिखी गई पुस्तक है। देखिए एक पुस्तक है दोस्तों लोक सेवा नैतिकता नैतिक भारत के लिए एक खोज, ये प्रभात कुमार द्वारा रचित पुस्तक है। और the Midway battle Modi's roller coaster second term Gautam Chintamani द्वारा जो है नरेंद्र मोदी के Modi's roller coaster second term the Midway battle, ये पुस्तक गौतम चिंतामणि द्वारा लिखी गई है। The Ambuja story Narottam Khesariya की कृति है। और देखिए दोस्तों लोकतंत्र राजनीति और धर्म डॉक्टर ए सूर्यप्रकाश की रचना है। अगली बुक है Indian innings the journey of Indian cricket from 1947, ये अयाज मेमन द्वारा लिखी गई पुस्तक है। क्रिकेट के आरंभ पर, क्रिकेट के जो है आरंभ और इंडियन पारी पर the journey of Indian cricket from 1947 Ayaz Memon द्वारा लिखी गई है। और देखिए Kamala Harris phenomenal women Chidanand Rajghatta द्वारा लिखी गई पुस्तक है। एम्स में जंग लड़ते हुए डॉक्टर रमेश पोखरियाल निशंक की रचना है। और John Lang wanderer of Hindustan slanderer of Hindustani liar of the Rani Amit Ranjan की रचना है। The sage with two horns unusual unusual tales from mythology, ये सुधा मूर्ति की रचना है। आप सुधा मूर्ति को जानते हैं, इन्फोसिस के संस्थापक नारायण मूर्ति की पत्नी है। The sage with two horns unusual tales from mythology. अगली पुस्तक है not just cricket a reporter's journey, Pradeep magazine की कृति है। और the cinema of Satyajit Ray Bhaskar Chattopadhyay की रचना है। अगली पुस्तक है an economist at home and abroad a personal journey, doctor Shankar Acharya द्वारा लिखी गई पुस्तक है। और modern India for civil services and other competitive examination Poonam Dalal Dahiya. देखिए modern India for civil services and other competitive examination, ये आधुनिक भारत पर लिखी गई एक नवीन पुस्तक है पूनम दलाल दहिया द्वारा। अगली पुस्तक है दोस्तों finding a straight line between twists and turns an imperfect an honest reflection on the Indian text landscape, ये असीम चावला की रचना है। और देखिए एक महत्वपूर्ण पुस्तक है sunrise over Ayodhya nationhood in our times. देखिए sunrise over Ayodhya nationhood in our times, ये सलमान खुर्शीद की रचना है। और नेहरू द Debates that defined India, Ripudaman Singh और आदिल हुसैन द्वारा लिखी गई पुस्तक है। Unshackling India, hard truths and clear choice for economic revival, ये अजय छिब्बर और सलमान अनीस सोज द्वारा लिखी गई कृत है। और देखिए force in statecraft doctor Ajay Kumar की रचना है। दिल्ली एसोलिलोकी एम मुकुंदन द्वारा लिखा गया है। और द प्रॉमिस, ये देखिए डेमट गलगुट की रचना है द प्रॉमिस. एक देखिए एक पुस्तक है बहुत ही महत्वपूर्ण, disruptor, the disruptor how Vishwanath Pratap Singh shook India, Debashish Mukherjee की कृति है। और लाल सलाम एक उपन्यास स्मृति ईरानी, भाजपा नेत्री स्मृति ईरानी द्वारा लिखी गई पुस्तक है लाल सलाम एक उपन्यास। ई अमादी अदंगुगी इथत, ये बेरिल थंगा की कृति है। और देखिए श्री मद्रामायणम, श्री मद्रामायणम ये शशि किरणाचार्य द्वारा लिखी गई पुस्तक है। अगला पुस्तक India's versus UK the story of an unprecedented diplomatic win, ये सैयद अकबरुद्दीन की रचना है। और cooking to save your life Abhijit Banerjee की रचना है। अगली पुस्तक है resolved United Nations in a divided world, ये वान की मून की आत्मकथा है। वान की मून दोस्तों ये संयुक्त राष्ट्र संघ के, अम, अ, जो है महासचिव रहे हैं और इनकी पुस्तक है resolved uniting nations in a divided world. Conversations India's leading art historian engage with 101 themes and more, ये ब्रजिंदर नाथ गोस्वामी द्वारा लिखी गई पुस्तक है। और contested lands India China and the boundary dispute, ये मरूफ रजा की पुस्तक है। Bangladesh liberation 50 years Bijoy with synergy, Bharat Pakistan युद्ध 1971, ये एम एम नरवणे द्वारा लिखी गई पुस्तक है। द बैटल ऑफ रेजांगला, ये देखिए कुलप्रीत यादव द्वारा लिखी गई पुस्तक है। और देखिए एक पुस्तक है my life in full work family and our future, ये पेप्सिको की पूर्व सीईओ इंदिरा नूई की आत्मकथा है, my life in full work family and our future. अगली पुस्तक है chronicle from the land of the happiest people on earth, ये वोले शियंका की पुस्तक है। और Arthashastri Gandhi the roots and the relevance of the political economy of the Mahatma, ये जयतीर्थ राव की पुस्तक है। ये गांधी के जो है अर्थशास्त्र संबंधी विचारों पर आधारित पुस्तक है। अगली पुस्तक है the custodian of trust, ए बैंकर्स मेमोयर, ये रजनीश कुमार की पुस्तक है। और मंथली रिले ट्वेंटी कम्युनिस्ट वार वारशंगल, ये वेन्यामिन की पुस्तक है। Actually I met them a memoir, ये गुलजार की रचना है। और sir Syed Ahmad Khan region religion and nation, ये सैफी किदवई द्वारा लिखी गई पुस्तक है सर सैयद अहमद खान पर। The stars in my sky those who brighten my film journey, ये दिव्या दत्ता, जो कि दिव्या दत्ता दोस्तों ये आ, फिल्म अभिनेत्री रही, बॉलीवुड अभिनेत्री, इनकी पुस्तक है पुस्तक है the star in my sky those who brighten my film journey. अगली पुस्तक है वीर सावरकर पर आधारित Veer Savarkar the man who could have prevented partition, ये उदय माहुरकर और चिरायु पंडित द्वारा लिखी गई है। और the origin story of India's states, ये वेंकट राघवन सुब्रा श्रीनिवासन की पुस्तक है और ये भारतीय राज्यों के उदय की शुरुआती कथा वर्णित करती है। The long game how the Chinese negotiation with India, Vijay Gokhale की रचना है। और देखिए द फ्रैक्चर्ड हिमालय, ये महत्वपूर्ण पुस्तक निरुपमा राव की लिखी गई है। निरुपमा राव कौन है आप जानते भी होंगे, इसके इनके बारे में हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। द फ्रैक्चर्ड हिमालय निरुपमा राव की पुस्तक है। A rude life the memoir, ये वीर सांघवी की कृति है। और know your rights and claim them a guide for youth Angelina Jolie और गैगल्डिन वाल ब्यूरेन क्योशी द्वारा लिखी गई पुस्तक है। बैक टू द रूट्स यानी अपनी जड़ों की ओर, ये तमन्ना भाटिया और ल्यूक कार्टिन्हो की पुस्तक है। और देखिए जयदेव की गीत गोविंद है और उस पर आधुनिक जो टिप्पणी है देखिए गीता गोविंदा जयदेवा डिवाइन ओडिसी, ये डॉक्टर उत्पल के बनर्जी द्वारा लिखित पुस्तक है। ये गीत गोविंद जयदेव के गीत गोविंद पर आधारित नवीनतम टिप्पणी या नवीनतम टीका है, गीत गोविंदा जयदेवा डिवाइन ओडिसी। अगली पुस्तक है दोस्तों bullets over Bombay Satya and the Hindi film gangster, Uday Bhatia की कृति है। और Haryana environment and pollution code, ये श्रीमती धीरा खंडेलवाल की पुस्तक है। Shrimati Dheera Khandelwal, Haryana environment and pollution code. Piranesi, देखिए एक पुस्तक है सुजैना क्लार्क की पिरानेसी। और human rights and terrorism in India Subramaniam Bharati की रचना है। Translating my self and other, ये झुम्पा लाहिड़ी जो है अमेरिकी मूल की, जो भारतीय मूल की अमेरिकी लेखिका है Jhumpa Lahiri, translating myself and other. देखिए अगली पुस्तक है दोस्तों shining Sikh youth of India, doctor Prabhleen Singh की पुस्तक है। और the three Khans and the emergence of new India, Kaveree Bamzai. The three Khans कौन है इसके बारे में भी आपको बताना है।
कौन कौन से हैं, तीन खान जो हैं वो कौन कौन से हैं। And the, the three Khans and the emergence of new India Kaveree Bamzai की पुस्तक है। ए पैसेज नॉर्थ, देखिए अनुक अद्रु अरुद प्रगजम की पुस्तक है a passage north. A dream of revolution a biography of Jayaprakash Narayan, Bimal Prasad और सुजाता प्रसाद की पुस्तक है। और चाइना रूम दोस्तों संजीव सहोता द्वारा लिखी गई पुस्तक है। इन एन आइडियल वर्ल्ड, देखिए बहुत ही महत्वपूर्ण पुस्तक है इन एन आइडियल वर्ल्ड, ये कुणाल बसु द्वारा लिखी गई है। और leopard diaries the rosette in India Sanjay Gubbi की रचना है। My own Majhgaon captain Ramesh द्वारा लिखित पुस्तक है। और Balakot air strike how India avenged Pulwama ये मनन भट्ट द्वारा लिखी गई पुस्तक है। How the earth got its beauty Sudha Murty की रचना है कि पृथ्वी अपनी सुंदरता कैसे पा सकती है। How the earth got its beauty ये सुधा मूर्ति की रचना है। The year that was not the diary of a fourteen year old ये ब्रिशा जैन की पुस्तक है, बहुत ही महत्वपूर्ण है। और द अर्थ स्पिनर, देखिए दोस्तों द अर्थ स्पिनर ये पुस्तक अनुराधा राय द्वारा लिखी गई है। Accelerating India seven years of Modi government, तो मोदी गवर्नमेंट पर आधारित दोस्तों ये प्रधानमंत्री मोदी के कार्यकाल पर आधारित पुस्तक accelerating India's seven years of Modi government ये के जे अल्फोंस की रचना है। और इस वीडियो की जो आखिरी बुक है ऑपरेशन खुकरी, ये है मेजर जनरल राजपाल पुनिया और सुश्री दामिनी पुनिया द्वारा लिखित पुस्तक ऑपरेशन खुकरी। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो मार्गदर्शन करंट अफेयर्स के अंतर्गत नवीनतम पुस्तकें और उनके लेखक, जो आपके आगामी विभिन्न परीक्षाओं के सामान्य अध्ययन के करंट अफेयर्स खंड के लिए बहुत ही उपयोगी हैं। तो आप इन प्रश्नों को तैयार कर लीजिएगा। दोस्तों वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस channel Margdarshan for Civil Services को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों, नमस्कार।